Hello all of you, a very good afternoon to all. आज का हमारा वीडियो जो है फरवरी 2022 के अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी का पार्ट फोर है। तीन पार्ट्स हमने देखे थे, जिसके अंदर हमने जो है वन लाइनर फैक्ट को देख लिया था, यानी फर्स्ट पेज जो हमारा होता है ओवरव्यू पूरे मैगजीन का हम देख चुके थे। सेकंड में हमने जो बजट है उसको पढ़ लिया था और थर्ड वीडियो में हमने अंतर्राष्ट्रीय खबरें पूरी पढ़ ली थी और राष्ट्रीय खबरें कुछ हमें जो है कुछ हमारी पढ़ ली थी और कुछ हमें बाकी उसको कवर करना है। तो आज के वीडियो में राष्ट्रीय परिदृश्य को हम कंप्लीट कर लेंगे और उसके अलावा जो आपका इंडियन फॉरेस्ट सर्वे की जो रिपोर्ट है उसको हम आज पढ़ने वाले हैं। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो आप इस पूरा वीडियो को ज़रूर से देखें। और उसके अलावा इस मैगजीन का जो पीडीएफ है आप हमारे टेलीग्राम चैनल study for R S and I S वहाँ पर ही अवेलेबल हो जाएगा। प्लस जितने भी R P S C related updates होते हैं वो भी आपको वहाँ पर मिलेंगे, तो वो आप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। कुछ लोगों ने अभी आर एस से रिलेटेड बात कर रहे हैं कि भाई आर एस मेंस का एग्जाम टाइम पे होगा या नहीं होगा। देखिए आज जो है हाई कोर्ट का डिसीजन आया है और उन्होंने जो है इसको जो प्रीलिम्स का रिजल्ट है उसको रिवाइज़ करने के लिए कहा है। तो प्रोबेबली अगर वो लोग बच, वो बच्चे अगर इंक्लूड होते हैं तो एग्ज़ाम का टाइम जो है वो आगे जा सकता है। ठीक है, तो अब आगे देखते हैं क्या क्या फॉलोअप होता है। तो अपन वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा जो आर्टिकल आज हमको पढ़ना है वो है भारत का जलवायु विपत्ति व भेद्यता एटलस लॉन्च। तो देखिए ये क्या है, तो हमारा जो आईएमडी है यानी इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, ठीक है, इसका एक ब्रांच है जिसका नाम है क्लाइमेट रिसर्च एंड सर्विस, ठीक है, C R S climate research and service, ये पुणे में स्थित है। और इसने जो है इसने जो है हमारे यहाँ पर एक एटलस लॉन्च किया है। उस एटलस के अंदर आखिरकार क्या होगा, तो उसमें जितने भी हमारी क्लाइमेटिक जो यानी कि जो भी जलवायु विपत्तियाँ होती हैं, जलवायु विपत्तियाँ कौन कौन सी होती हैं, जैसे शीतलहर है, हिमपात है, ओलावृष्टि है, बिजली चमकना है, और इनसे जितने भी हमारे यहाँ नुकसान होता है तो उसका डेटा कलेक्ट किया है कि भाई कहाँ कहाँ किस किस ज़िले के अंदर जो है ज़्यादा इम्पैक्ट इन प्राकृतिक आपदाओं का पड़ता है। उस डेटा से क्या होगा कि उस जो पर्टिकुलर जो वो जगह हैं, जो ज़िले हैं, वहाँ पर जो है निवारक कार्य जो है वो जल्दी किए जा सकेंगे, यानी आपदा प्रबंधन में ये चीज़ सहायक होगी। तो ये इस आर्टिकल के बारे में था। सेकंड आर्टिकल देखिए, ये है नवोन्मेष उपलब्धियों पर संस्थाओं की अटल रैंकिंग 2021 जारी। तो देखिए नवोन्मेष का मतलब होता है इनोवेशन, कोई नई चीज़ बनाना। तो ऐसे संस्थाएं जो कि इनोवेशन बहुत ज़्यादा करती हैं, नई नई चीज़ों में रिसर्च करती हैं, तो उनको एक रैंकिंग दी जाती है अटल रैंकिंग। तो अटल रैंकिंग जो है वो एक तो शिक्षा मंत्रालय और प्लस आपका एक ऑटोनोमस संस्थान है जिसका नाम है अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद। इसका नाम आपने सुना होगा, अखिल भारतीय तक, टेक्निकल एजुकेशन परिषद को क्या कहते हैं, काउंसिल। ठीक है, तो ये हायर एजुकेशन के लिए जो है ये कार्य करने वाली संस्था है। तो इन दोनों के द्वारा अटल रैंकिंग जो है वो दी जाती है, Atal ranking of institutions on innovation achievements. इसमें क्या होता है कि दो प्रकार की संस्थाएं होती है, एक तो टेक्निकल संस्थाएं, एक नॉन टेक्निकल संस्थाएं। इनको अपने नवाचार के लिए जो है रैंकिंग दी जाती है, भाई कौन सा कितना अच्छा कार्य कर रही है उसको फर्स्ट रैंक, सेकंड रैंक, ऐसे करके जो है इसमें रैंकिंग दी जाती है। तो आप देखिए तकनीकी श्रेणी में जो रैंकिंग है तो केंद्रीय वित्त पोषित यानी कि जो सेंट्रल के द्वारा ऐसी संस्थाएं जिनको कि सेंटर पैसा देता है, ऐसे कौन सी संस्थाएँ हैं जो कि टॉप कर रही हैं? तो देखिए आईआईटी मद्रास है, बॉम्बे है और आईआईटी दिल्ली है। इनको टॉप थ्री में स्थान दिया गया है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो राजस्थान विश्वविद्यालय और डीम्ड विश्वविद्यालय सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त में पंजाब यूनिवर्सिटी, मैंने राजस्थान पढ़ दिया, सॉरी, <laughs> राज्य राज्य विश्वविद्यालय और डीम्ड विश्वविद्यालय जिनको सरकारी सहायता प्राप्त है स्टेट की तरफ से, तो उसके अंदर तीन है, पंजाब यूनिवर्सिटी, दिल्ली प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय और नेताजी सुभाष प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, इनको रैंकिंग दी गई है। फिर सरकारी कॉलेज संस्थान सरकारी और सरकार द्वारा सहायता प्राप्त, उसमें engineering college Pune, PSG college of technology Tamil Nadu और गुजरात का कॉलेज है, ठीक है। और गैर तकनीकी में अगर आप देखेंगे तो गैर तकनीकी में आप देखेंगे इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय, जिसको आप इग्नू कहते हैं, उसको रैंकिंग मिली है, आ, मतलब टॉप रैंक मिली है। और फिर है भारतीय प्रबंधन संस्थान कोझिकोड, कोझिकोड कहाँ है? केरला के अंदर। सामान्य गैर तकनीकी में और जो संस्थान है देख लीजिए, भारतीय उद्यमिता विकास संस्थान, श्री नारायण कॉलेज और महात्मा गांधी विश्वविद्यालय। नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, एक दो नाम अगर आपको ध्यान रखें, जैसे यहाँ पे आईआईटी कौन से को टॉप स्थान मिला है तो आईआईटी मद्रास को मिला है। यहाँ अगर आप देखेंगे नॉन टेक्निकल के अंदर तो इग्नू को मिला है और फिर भारतीय प्रबंधन संस्थान कोझिकोड को मिला है। इतना ध्यान रख लेंगे, ठीक है। उसके अलावा रैंकिंग किसके द्वारा दी जाती है, दोनों संस्थाओं के नाम ध्यान रखिएगा, शिक्षा मंत्रालय और आपका जो है ऑल इंडिया टेक्निकल काउंसिल, ठीक है, तो इनके द्वारा इसको दिया जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल देखेंगे, अमर जवान ज्योति का राष्ट्रीय समर स्मारक की ज्योति के अंदर जो है वो विलय कर दिया गया। काफ़ी हाईलाइट रही थी ये न्यूज़ कि जो आपका अमर जवान ज्योति है, जो कि 1971 के जो युद्ध के अंदर जो शहीद हुए थे, उनके लिए एक जो है परमानेंट जो है वो ज्योति जो है वो जलती है वहाँ पर, तो उसका ट्रांसफ़र कर दिया गया है राष्ट्रीय स्मारक समर स्मारक के अंदर। बहुत ही सम्मानपूर्वक प्रधानमंत्री जी के द्वारा ये किया गया था। तो इसमें देखते हैं क्या क्या और फैक्ट्स हैं। तो अब देखिए ये जो आपका अमर जवान ज्योति है ये कहाँ पर सिचुएटेड था, तो अमर जवान ज्योति इंडिया गेट के पास में था और इसको, इसकी जो ज्वाला है, अखंड जो, जो, जो इसके अंदर ज्वाला है वो 50 वर्ष यानी 1971 के वॉर से इसको स्टार्ट किया गया था। उस समय इंदिरा गांधी जी की सरकार थी तो उनके द्वारा इसको जो है लॉन्च सॉरी जो है जलाया गया था और वो सैनिकों की शहादत को प्रणाम करने के लिए इसको बनाया गया था। अभी इसको रिप्लेस करके जो है राष्ट्रीय समर स्मारक, जिसको इंग्लिश में कहेंगे नेशनल वॉर मेमोरियल, जो कि अमर जवान ज्योति से 400 मीटर की दूरी पर है, वहाँ इसको जो है स्थापित किया गया है। तो वहाँ पर भी सेम चीज़ होगी, लेकिन वहाँ पर और भी कुछ सुविधाएं होंगी, जैसे कि उसमें और भी जो जितने भी हमारे शहीद हुए हैं जिन्होंने देश के लिए शहादत दी है, उनके नाम भी जो है उसमें अंकित किए जाएंगे। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ इसके बारे में लिखा है कि नेशनल वॉर मेमोरियल जो है भारत सरकार द्वारा नई दिल्ली गेट के आसपास के क्षेत्र में अपने सशस्त्र बलों को सम्मानित करने के लिए बनाया गया है। 44 एकड़ में बने इस नेशनल वॉर मेमोरियल को प्रधानमंत्री द्वारा 25 फरवरी 2019 को राष्ट्र को समर्पित किया गया। इस युद्ध स्मारक के मुख्य जो वास्तुकार हैं उनका नाम है वी बी डिज़ाइन लैब, ठीक है, और उसके जो योगेश चंद्र हसन है उनके द्वारा इसको बनाया गया है। तो वी बी डिज़ाइन लैब के जो योगेश चंद्र हसन है उनके द्वारा इसको डिज़ाइन किया गया है। इस स्मारक में चार संकेंद्रित वृत्त और एक केंद्रीय ऑब्लिसिक है, जिसके नीचे अमर सैनिक, अमर जवान का प्रतिनिधित्व करने वाली शाश्वत लॉ जो है वो प्रज्वलित है। फिर इसमें देखिए कई सारे जो है सर्कल्स बनाए गए हैं, जो डिज़ाइनिंग इस प्रकार का है, चक्रव्यूह के टाइप पे डिज़ाइन है और अंदर से बाहर की ओर इन चक्रों के नाम है अमर चक्र, वीरता चक्र, त्याग चक्र, रक्षक चक्र, ठीक है। और इसके अंदर ये देखिए, ये इतने सारे जो युद्ध के जो हमारे शहीद हैं उनका नाम स्वर्ण अक्षरों से जो है वो उत्कीर्ण है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का जो है अनावरण किया गया है। ये कहाँ पर प्रतिमा बनाई जाएगी? तो देखिए दिल्ली में जो इंडिया गेट है, इंडिया गेट है वहाँ पर ही जो है सुभाष चंद्र बोस जो है उनकी 125वीं जयंती मनाने के लिए ये प्रतिमा का अनावरण करने की घोषणा की गई है। तो प्रतिमा जब तक नहीं बन जाती है, जब तक वो मूर्ति नहीं बन जाती है, 28 फीट की मूर्ति बनने वाली है और उसके अंदर जब तक मूर्ति नहीं बनेगी तब तक एक होलो होलोग्राम प्रतिमा जो है उसको वहाँ पर लगाया जाएगा, ठीक है। प्रतिमा का काम पूरा होने पर होने तक नेताजी की होलोग्राम प्रतिमा ठीक उसी स्थान पर लगी रहेगी। इस होलोग्राम प्रतिमा का तीस हज़ार ल्यूमेन फोर के प्रोजेक्टर द्वारा संचालित जो है इसको किया जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा देखिए कि ये तो आप जानते ही हैं कि स्वतंत्रता संग्राम में इनका जो अपार योगदान है उसके लिए जो है उनको ये सम्मान जो है वो प्रदान किया जा रहा है। उसके अलावा विशेष क्या है इसमें, तो प्रधानमंत्री जी ने अलंकरण समारोह में वर्ष 2019, 20 और 21 के लिए, 21 और 22 के लिए सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जो है वो भी प्रदान किए हैं। तो ये एक पुरस्कार है जिसको कि जो है आपदा प्रबंधन के लिए जो है लोगों को और संस्थाओं को दिया जाता है। नाम क्या है? सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार। तो ये 2022 के लिए जो पुरस्कार है गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान संस्थागत श्रेणी के अंदर इनको दिया गया और एक प्रोफेसर विनोद शर्मा है उनको व्यक्तिगत श्रेणी में ये पुरस्कार जो है वो दिया गया। पुरस्कार का नाम ध्यान रखें, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, ठीक है। प्रतिमा ध्यान रहेगी आपको, प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है? इंडिया गेट पे किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल है, सो फ्रेंड्स नेक्स्ट आर्टिकल है शिक्षा मंत्री ने N E A T three point O जो है लॉन्च किया है। तो ये N E A T NEET three point O, ये नीट वो मेडिकल वाला नीट नहीं है, है ना। तो नीट थ्री पॉइंट ओ क्या है? तो यहाँ देखिए इसका फुल फॉर्म है national educational alliance for technology, ठीक है। National education alliance for technology यानी प्रौद्योगिकी के लिए राष्ट्रीय शैक्षिक गठबंधन, ठीक है। ये नाम आप ध्यान रखेंगे। इसका शुभारंभ जो है हमारे शिक्षा मंत्री जो हैं जिनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान, उनके द्वारा जो है वो किया गया है। और इन्होंने जो है A I C T C sorry A I C T E के द्वारा जो निर्धारित तकनीकी पुस्तकें हैं इसका भी विमोचन इसी में किया है। तो हमें फिलहाल पता होना चाहिए कि नीट थ्री पॉइंट ओ क्या है, तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं। देखिए लिखा है नीट के बारे में, प्रौद्योगिकी के लिए राष्ट्रीय शैक्षिक गठबंधन शिक्षा क्षेत्र में सर्वोत्तम विकसित तकनीकों समाधानों का उपयोग करने के लिए शिक्षार्थियों को सुविधा हेतु एक मंच पर युवाओं को रोजगार की क्षमता की रोजगार युवाओं की रोजगार क्षमता बढ़ाने के लिए एक पहल है। तो नीट क्या है कि टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बच्चों का रोजगार के प्रति जो है उनको और ज़्यादा रोजगार क्षमता उनकी बढ़ाने के लिए एक पहल है। और इसमें क्या होगा, ये जो समा, ये समाधान बेहतर सीखने के परिणामों और प्रमुख क्षेत्रों में कौशल विकास के लिए व्यक्तिगत और अनुकूलित सीखने के अनुभव के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो है वो उपयोग करेगा। ज़ाहिर सी बात है, जब आप टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं तो वहाँ आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग भी करना होता है। और नीट में 100 उत्पादों के साथ 58 शिक्षा प्रौद्योगिकी कंपनियों, कंपनियाँ हैं जो रोज़गार योग्य कौशल, क्षमता निर्माण और सीखने के लिए अंतर, अंतराल को पाटने में मदद करती है। तो बेसिकली जो टेक्निकल एजुकेशन है उससे रिलेटेड आपका ये नीट है, ठीक है, जिसमें कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से ये नीट प्रोग्राम जो है शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया था। इस पहल का मैनेजमेंट तकनीकी शिक्षा नियामक अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद द्वारा किया जाता है। अगर इसका आप देखें तो इसका मैनेजमेंट जो है वो ए आई सी टी ई के द्वारा जो है वो किया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट बात हो गई। तो नीट के बारे में आप ध्यान रखेंगे कि नीट एक पहल है जो कि टेक्निकल एजुकेशन से रिलेटेड है। सो अब नेक्स्ट आर्टिकल हम देखते हैं, वो है कोची बना वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट वाला देश का पहला शहर। तो अब ये क्या है वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट, तो इसका जो है मैं आपको एक पिक्चर दिखाती हूँ, फिर आपको ये थोड़ी सी क्लियर होगा। तो अगर आप यहाँ देख पा रहे हैं तो यहाँ पर देखिए ये जो है ये एक तरीके से क्या कहें इसको, नौका है यानी कि बोट है और इसके अंदर लोग जो है वो जा रहे हैं। तो ये ट्रांसपोर्टेशन को बढ़ावा देने के लिए ऐसी जगह जहाँ पर कि ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी नहीं है तो वहाँ पर जो है बैटरी चालित इलेक्ट्रिक नौकाएँ जो है वो बनाई जाएँगी। तो वहाँ पर ये जो बैटरी चालित जो है नौकाएँ बनाई जाएगी ताकि ट्रांसपोर्टेशन जो है उसको जो है वो सहूलियत हो सके। इसकी फंडिंग जो है जर्मनी की जो एक कंपनी है उसके द्वारा इसको वित्त पोषित करवाया जा रहा है, जिसका नाम है जर्मन फंडिंग एजेंसी है के एफ डब्ल्यू, के एफ डब्ल्यू, ठीक है। और ये एटी फाइव के एफ डब्ल्यू और ये 85 मिलियन यूरो यानी कि 102 करोड़ रुपए जो है इसकी फंडिंग करेगी, ठीक है। तो यह परियोजना ऊर्जा कौशल, ऊर्जा कुशल, आधुनिक और पर्यावरण के अनुकूल और सुरक्षित नौकाओं को पेश करेगी तथा इन नावों को वाटर मेट्रो जो है वो कहा जाएगा। तो ऐसी वाटर मेट्रो बनाने वाला कोची जो है वो हमारे देश का पहला शहर बन गया है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, इतना ध्यान रखना है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलिए। प्रधानमंत्री ने 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस घोषित घोषित किया है कि 26 दिसंबर को अब क्या मनाया जाएगा, वीर बाल दिवस के रूप में इसको मनाया जाएगा। तो आप देखिए जो हमारे गुरु गोविंद सिंह जी हैं, उनके जो बच्चे थे जिनका नाम जोरावर सिंह जी और फतेह सिंह जी हैं, उन्होंने जो है उनको दीवारों के अंदर जो है जिंदा चुनवा दिया था इसी दिन। तो इसीलिए उनकी शहादत के दिवस को हम जो है वीर बाल दिवस के रूप में जो है वो मनाया जाएगा। तो ये घोषणा की गई है 26 दिसंबर को। तो ये जो इनके दोनों बेटे हैं, इन्होंने अपनी शहादत वही जो जो मुग़लों के साथ में जो सिखों ने जो लोहा लिया था उसके अंदर, उसके अंतर्गत जो है जो यहाँ का मुग़ल शासकों का जो सूबेदार था सरहिंद का, जिसका नाम वजीर खान था, उसने जो है इन बच्चों को, आ, क्योंकि इनकी उम्र 9 साल और 6 वर्षीय थी उस समय, तो इनको इस्लाम स्वीकार करने के लिए बाध्य किया गया, लेकिन इन्होंने नहीं स्वीकार किया। तो इसलिए इनको जो है दीवारों के अंदर जो है ज़िंदा चुनवा दिया। और इनकी जो दादी थी माता गुजरी गुजरी, उनको तो जो है यहाँ पर देख सकते हैं आप लिखा है, किले से धक्का मार करके जो है वो मार डाला गया था। तो इसीलिए इस दिवस को, इनकी शहादत के दिवस को 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस जो है वो घोषित किया गया है। अगर हम देखें तो जो सिख नानक शाही कैलेंडर है उसके अनुसार तो 20 और 27 दिसंबर को शहीदी सप्ताह जो है वो वैसे भी मनाया जाता है। 20 दिसंबर से 27 दिसंबर तक शहीदी सप्ताह जो है वो मनाया जाता है। अब देखिए भारत में बाल दिवस प्रतिवर्ष जो है हमारे यहाँ पे चिल्ड्रंस डे कब आता है? फोर्टीन नवंबर को आता है। पंडित नेहरू के जन्म दिवस को बाल दिवस मनाया जाता है। उसके अलावा अगर हम देखें तो इंटरनेशनल, अगर अंतर्राष्ट्रीय बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस जो है वो 20 नवंबर को आता है। तो ये ती, तीनों चीज़ें आपको याद रखनी है। अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस 20 नवंबर को, भारत का 14 नवंबर को, ये तो याद रहता ही है। उसके अलावा वीर बाल दिवस जो है अभी 26 दिसंबर को घोषित किया गया है। किसान दिवस कब घोषित किया गया है ये हमने पिछली बार पढ़ा था, ये आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे किसान दिवस जो है वो कब मनाया जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। अब देखिए एक संगठन है जिसका नाम है सीरियम, उसकी एक रिपोर्ट आई है जिसमें उन्होंने जो है जितना टॉप परफॉर्मेंस वाले जो ऑन टाइम परफॉर्म करते हैं एयर एयरपोर्ट्स, उनको जो है उन्होंने स्थान दिया है। और उसमें टॉप टेन के अंदर हमारे भारत का सिर्फ एक एयरपोर्ट आया है जिसका नाम है चेन्नई एयरपोर्ट। तो आपसे पूछा जा सकता है कि अभी जो ये आपका सीरियम इंस्टीट्यूट के द्वारा जो है भारत के किस हवाई अड्डे को जो है स्थान दिया गया है, तो वो मतलब इसमें यह है कि जो फ़्लाइट है वो ऑन टाइम जो है प्रोवाइड करवाता है ये, तो इसीलिए इसको स्थान इसके अंदर दिया गया है। शीर्ष तीन जो हवाई अड्डे हैं जिनको स्थान प्राप्त है तो उसके अंदर मियामी हवाई अड्डा जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका में है, फुकुओका हवाई अड्डा ये आपका जापान में है, और हानेडा हवाई अड्डा ये भी जापान के अंदर है। और हमारे भारत का जो है वो कौन सा है? चेन्नई एयरपोर्ट, उसको इसमें जो है वो स्थान दिया गया है। अब हम शॉर्ट न्यूज़ देखते हैं तो शॉर्ट न्यूज़ में पहली न्यूज़ है कि ओडिशा का जो गंजम डिस्ट्रिक्ट है उसको चाइल्ड मैरिज मुक्त जिला जो है वो घोषित किया है। तो चाइल्ड मैरिज मुक्त जिला यानी चाइल्ड मैरिजेस बहुत ज़्यादा होती थी यहाँ पर, और यहाँ का जो प्रशासन है उसने निर्भया कड़ी कार्यक्रम और यूनिसेफ का जो एक्शन एट इंडिया इस कार्यक्रम की मदद से जो है इसको ये जो है ये कार्य किया है। फिर नेक्स्ट देखिए जो हमारे केंद्रीय आयुष मंत्री है, नाम याद रखिएगा, केंद्रीय आयुष मंत्री है सर्बानंद सोनोवाल। ये जो है इन्होंने तेलंगाना हैदराबाद के अंदर, ठीक है, हैदराबाद जो है वहाँ पर जो है international sorry Heartful international yoga academy जो है उसकी आधारशिला रखी है। तो ये हार्टफुल इंटरनेशनल योगा अकेडमी की आधारशिला कहाँ पर रखी गई है? तो हैदराबाद के तेलंगाना के अंदर रखी गई है। और मंत्री कौन है? आयुष आयुष मंत्री वो हैं आपके सर्बानंद सोनोवाल, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलेंगे। हिमाचल प्रदेश बना धुआं मुक्त राज्य। तो धुआं मुक्त का मतलब क्या है? यहाँ पर पोल्यूशन फ्री नहीं है, यहाँ पर मतलब ये है कि जो एलपीजी युक्त हो गया है, एलपीजी का इस्तेमाल किया जाएगा, यानी कि चूल्हा जो होता है स्मोकलेस जो चूल्हे होते हैं जिसको हम गैस का जो हम यहाँ उपयोग करके यूज़ करते हैं, उनको जो है यहाँ पर अब हंड्रेड परसेंट जो है वो यूज़ होने लगा है। तो देश की महिलाओं को घर के अंदर होने वाले प्रदूषण से मुक्त करने के उद्देश्य से केंद्र सरकार द्वारा जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना शुरू की गई थी एक मई 2016 को, उसी कार्यक्रम के अंदर मुख्यमंत्री गृहिणी सुविधा योजना जो हिमाचल प्रदेश में चलाई गई, उसके तहत इसको 2018 में शुरू किया गया था। और आज की जो अपडेट है वो ये है कि यहाँ के सभी ज़िले जो है वो धुआँ मुक्त जो है वो हो चुके हैं, इसीलिए हिमाचल प्रदेश जो है वो धुआँ मुक्त राज्य वो घोषित हो चुका है, यानी सभी घरों में एलपीजी पहुँच चुका है। फिर देखिए केवड़िया रेलवे स्टेशन जो है ये कहाँ पर है? गुजरात के अंदर है, जहाँ पर स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाया गया था। उस रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके जो है Ekta railway station, Ekta Nagar railway station जो है वो रखा गया है। क्योंकि आपको पता है कि जो वल्लभ भाई पटेल है, इकतीस अक्टूबर को जो इनका जन्म दिवस है उसको एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। वहाँ उनकी स्टैचू ऑफ यूनिटी भी लगाई गई है। इसीलिए यहाँ पर जो वडोदरा के अंदर ये केवड़िया रेलवे स्टेशन है, इसका नाम भी बदल करके क्या रख दिया गया है, एकता नगर स्टेशन रख दिया गया है। फिर देखिए नेक्स्ट आर्टिकल है कि ओडीएफ गाँव में तेलंगाना शीर्ष पर है। ओडीएफ का क्या मतलब है? ओपन डेफिकेशन फ्री, यानी कि जो है खुले में शौच से मुक्त जो गाँवों की सूची है वो सबसे ज़्यादा कहाँ है? सबसे ज़्यादा ऐसे गांव कहाँ पर है? तेलंगाना के अंदर है। तो ये थोड़ा ध्यान रखेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए विश्व हिंदी दिवस। तो विश्व हिंदी दिवस जो है वो 10 जनवरी 2022 को मनाया जाता है और इस अवसर पर जो है घोषणा की गई कि इस घोषणा के अनुसार यूनेस्को का विश्व विरासत केंद्र भारत के यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों के हिंदी विवरण को वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर की वेबसाइट पर प्रकाशित करने के लिए जो है वो सहमत हो गया है। तो आप यहाँ पर ध्यान ये रखेंगे कि विश्व हिंदी दिवस जो है वो 10 जनवरी को जो है वो मनाया जाता है। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस जो है वो मनाया जाता है और इसके उपलक्ष्य में जो है वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर जो है उसकी वेबसाइट पे जो हिंदी भाषा है उसको प्रमोट करने का कार्य किया गया है। तो अब ये थी हमारी नेशनल न्यूज़ जो कि ख़त्म हो चुकी है। आगे हम पढ़ेंगे भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021। तो आप एकदम से जो है तैयार हो जाइए इस रिपोर्ट को पढ़ने के लिए। इसमें से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है वो हमारे प्रीलिम्स और मेंस में बनते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे जो पर्यावरण मंत्री हैं, ministry of environment forest and climate change, आपको पता है कि ये मंत्रालय जो है ministry of forest environment and climate change, इसको हिंदी में कहा गया है पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। इनके जो मंत्री हैं जिनका नाम है भूपेंद्र यादव, उनके द्वारा जो है इस रिपोर्ट का विमोचन कर दिया गया है। रिपोर्ट का नाम क्या है? रिपोर्ट का नाम है India state of forest report, यानी भारत वन स्थिति रिपोर्ट। अब भारत में जितने भी वन हैं, ठीक है, ट्री क्षेत्र है यानी वृक्षावरण है, और जितने भी हमारे यहाँ पर जो है बायोमास रिलेटेड जो प्लांट्स हैं उन सबके, सॉरी बायोमास रिलेटेड प्लांट नहीं, बायोमास की जो स्थिति है, उसके अलावा इसमें दो चीज़ें अभी और ऐड की गई है, उनको भी हम पढ़ेंगे। तो उन सबके लेकर के ये रिपोर्ट जो है वो जारी की गई है। तो रिपोर्ट का नाम याद रखिएगा, Indian state of forest report, यानी कि भारत में वनों की स्थिति क्या है। यह जो रिपोर्ट है ये आपकी जो है सत्रहवीं रिपोर्ट है, सेवनटीन्थ, ठीक है, ये सेवनटीन्थ रिपोर्ट है और ये रिपोर्ट है बाइनियल। बाइनियल का मतलब होता है दो साल में एक बार जो है ये रिपोर्ट जो है वो आती है, ठीक है। तो ये लास्ट 2019 के अंदर इस रिपोर्ट को जारी किया गया था। अब देखिए कुछ और फैक्ट्स मैं आपको बताती हूँ। 1985 की अगर हम बात करें तो हमारा जो ये पर्यावरण मंत्रालय है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, इसकी स्थापना 1985 में की गई थी। 1986 की बात करें तो उस समय आप, आपका इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो है वो पारित किया गया था। 1987 की अगर आप बात करें तो उसके अंदर जो है आपका जो फॉरेस्ट सर्वे डिपार्टमेंट है, जो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है, इसकी स्थापना 1987 में की गई थी। जो अब जो इस ये जो रिपोर्ट है आपकी पर्यावरण रिपोर्ट, इसको तैयार यही जो डिपार्टमेंट है, संस्थान जो है वो करता है। इसका नाम है फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया। तो ये जो संस्थान है इसकी स्थापना 1987 के अंतर्गत जो आपका पर्यावरण मंत्रालय है उसी के अंतर्गत किया गया था, ठीक है। उसके बाद में आप देखिए कि 1988 के अंदर आपकी नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी आई थी, ठीक है। राष्ट्रीय वन नीति जो है वो 1988 के अंदर जारी की गई थी। उसके बाद में जो आपका ये पहला पहला जो सर्वे है वो हुआ 1987 के अंदर, और उसके बाद में आप देखते हैं कि ये सत्तरवीं रिपोर्ट जो है वो इसने इस बार पेश की है, ठीक है। तो थोड़ा आपको डिटेल ध्यान रहेगा कि 1985 के अंदर पर्यावरण मंत्रालय की स्थापना, 1986 के अंदर ईपीए एक्ट आया था, यानी कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आया। 1987 के अंदर जो है जो आपका ये फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है उसकी स्थापना हुई है, और उसके बाद 1988 के अंदर नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी लाई गई। तो अब देखिए ये जो आपका संस्थान है जिसको कहते हैं फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, ये काफ़ी जो चीज़ें हैं वो आपको इसके अंदर बताता है कि भारत में कितने जो है फॉरेस्ट हैं, कितना फॉरेस्ट कम हुआ है, कितना बड़ा है, कितना होना चाहिए, ठीक है, वो सारी चीज़ें जो है इसके अंदर बताई जाती है। एक महत्वपूर्ण तथ्य मैं आपको यहाँ पर बताना चाह रही थी इसी के अंदर कि इस बार वाली जो आपकी रिपोर्ट है उसके अंदर एक नई चीज़ ऐड हुई है। वो नई चीज़ क्या है, यहाँ देखिए ध्यान से कि वर्तमान वाली जो I F S R report है उसमें एफ एस आई ने, यानी कि फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया जो है उसने टाइगर रिजर्व कॉरिडोर और शेर संरक्षण क्षेत्र में आवरण के आकलन से संबंधित एक नया अध्याय, नया चैप्टर जो है वो शामिल किया है। तो नए चैप्टर में क्या है, जो आपका टाइगर रिजर्व है प्लस आपका जो शेर संरक्षण यानी लॉयन कंजर्वेशन रिजर्व है, जहाँ पर के शेरों को और टाइगर्स को रखा जाता है, वहाँ पर फॉरेस्ट कवर कितना है, वहाँ पर फॉरेस्ट कवर कितना है, उसको भी इसके अंदर जो है वो इंक्लूड किया गया है, ठीक है। तो फॉरेस्ट कवर में इन दो चीज़ों को भी अभी नया ऐड जो है वो किया गया है, तो ये ध्यान रखेंगे आप। सो नेक्स्ट फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट आपको जो डेटा ध्यान रखना है तो यहाँ आप पढ़िए, इसको मैंने क्या अंडरलाइन नहीं किया है तो आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, मैंने जो इसमें बताना चाह रही हूँ। तो देखिए जो हमारे यहाँ पर कुल वन और वृक्ष, वन और वृक्ष दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है ना, फॉरेस्ट और आपके जो ट्री है, ठीक है, फॉरेस्ट और ट्री, जंगल और वनावरण और वृक्षावरण। तो इसका जो हमारा इस बार का डेटा है वो है 80.9 मिलियन हेक्टेयर जो है हमारे यहाँ पर टोटल वन फॉरेस्ट और ट्री कवर है, जो कि हमारे पूरे भारत का जो भौगोलिक एरिया है बत्तीस लाख वाला, उसका कितना है? चौबीस पॉइंट बासठ परसेंट है। तो ये तो टोटल बताया है, ठीक है। तो ये आंकड़ा आपको याद रखना है, इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा बहुत अच्छे तरीके से कि चौबीस पॉइंट बासठ परसेंट जो है हमारे टोटल भौगोलिक क्षेत्र का क्या है, वन और वृक्षों से आवरण है, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर भी अगर आप यहाँ पर अगर आप टेबल देखेंगे तो आप थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए मैं टेबल दिखाती हूँ आपको। यहाँ टेबल में लिखा है कि हमारा टोटल फॉरेस्ट कवर कितना है, क्या है टोटल फॉरेस्ट कवर। तो टोटल फॉरेस्ट कवर आपका है 21.71 परसेंट, क्या है 21.71 परसेंट। तो ये ये भी डेटा इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। लेकिन ये क्या है, सिर्फ आपका फॉरेस्ट कवर है, ठीक है, ये वन आवरण है, फॉरेस्ट कवर। अगर आप जो है वृक्ष आवरण पढ़ेंगे, यानी कि आपका ट्री कवर जो पढ़ेंगे, ट्री कवर कितना है 2.91 है। तो 2.91 को जब आप 21.71 में जोड़ेंगे तो आपका टोटल जो है चौबीस पॉइंट बासठ परसेंट आएगा, यानी कि आपका total tree and forest cover जो है आपको देखने में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट डेटा है, दोनों ही डेटा आपको ध्यान रखने हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि भारत का कुल जो है वन और वृक्ष से भरा क्षेत्र कितना है तो चौबीस पॉइंट बासठ परसेंट बताएंगे। अगर आपसे कोई पूछेगा कि आप जो है भारत का कुल वृक्षावरण बताइए, कि क्या बताना है, ट्री कवर बताना है या वृक्षावरण बताना है, तो आप कितना बताएंगे, two point nine one percent बताएंगे, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट अपन चलते हैं कि इस रिपोर्ट में और क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो दे रखी है। देखिए आपकी जो फॉरेस्ट सर्वे की पॉलिसी आई थी, जो आपकी नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी आई थी, उस फॉरेस्ट पॉलिसी के तहत कहा गया था कि भाई देश का जितना भी आपका क्षेत्र है ना, भौगोलिक क्षेत्र, उसका तैंतीस परसेंट, थर्टी थ्री परसेंट क्या होना चाहिए, वन होने ही चाहिए, ठीक है। तो थर्टी थ्री परसेंट वन जो है वो अभी तक हम टारगेट अचीव कर नहीं पाए हैं। हमारे यहाँ पर अगर वर्तमान हम डेटा देखें तो सिर्फ सत्रह राज्य ऐसे हैं, सिर्फ सत्रह राज्य ऐसे हैं जहाँ पर तैंतीस प्रतिशत जो उनका भौगोलिक क्षेत्र है वो क्या है, वनों से पटा हुआ है, बाकी के अंदर तो नामो निशान ही नहीं है, ठीक है। तो ये टारगेट जो है हमने अचीव नहीं किया है। तो आप ध्यान रखेंगे कि फॉरेस्ट पॉलिसी के अकॉर्डिंग, ठीक है, वन नीति के अनुसार तैंतीस प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र का क्या होना चाहिए, वन होने चाहिए, लेकिन सत्रह राज्यों ने ही ये टारगेट कंप्लीट किया है। तो ये समझ में आई आपको बात, यहाँ पर लिखा हुआ भी है, इसको पढ़ लीजिए कि वर्ष 2021 के वर्तमान मूल्यांकन से पता चलता है कि 17 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का 33 प्रतिशत से अधिक भौगोलिक क्षेत्र वनों से पटा हुआ है। अब आइए टेबल के ऊपर कि और क्या-क्या इसके अंदर दे रखा है। तो आपसे पूछा जा सकता है, देखिए फॉरेस्ट कवर अलग होता है, ट्री कवर अलग होता है, तो दोनों का आपको ध्यान रखना है। और देखिए जो वनावरण और वृक्ष वृक्षावरण होता है ना, जो टोटल फॉरेस्ट और ट्री कवर होता है, इनको भी डिवाइड किया जाता है, ठीक है। डिवाइड कैसे करते हैं, तो यहाँ देखिए इनका श्रेणीवार आपको पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ पर एक होता है very dense forest. Very dense का मतलब होता है अति सघन वन। यहाँ पर आपको पेड़ ही पेड़ दिखेंगे, पेड़ ही पेड़, पेड़ ही पेड़, ठीक है।
वहाँ पर आपको ज़मीन नज़र नहीं आएगी, उसको कहते हैं वेरी डेंस फॉरेस्ट। तो वेरी डेंस फॉरेस्ट हमारे यहाँ पर कितना है क्षेत्रफल का? तीन प्रतिशत, ठीक है, तीन प्रतिशत हमारे यहाँ पर क्या है? अति सघन वन है। फिर वीडीएफ इसको बोलते हैं वेरी डेंस फॉरेस्ट वीडीएफ। इसके बाद में आते हैं आपका एमडीएफ, यानी कि मॉडरेट डेंस फॉरेस्ट, इसको बोलते हैं मध्यम सघन वन। ये हमारे यहाँ पर ज़्यादा है, कितने हैं? Nine point three three percent. तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि हमारे यहाँ पर किस प्रकार के वनों का, का प्रतिशत सबसे अधिक है, तो आपको पता होना चाहिए कि मॉडरेट डेंस फॉरेस्ट हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा अधिक है। फिर आता है थर्ड नंबर पे आपके ओपन फॉरेस्ट, जैसे अपने राजस्थान के अंदर वो नहीं होती है झाड़ियाँ, एक झाड़ी इधर एक झाड़ी उधर और एक झाड़ी उधर, है ना, तो <laughs> वो होता है ओपन फॉरेस्ट। तो उसको वो हमारे यहाँ पर कितना है? Nine point three four percent, यानी कि ओपन फॉरेस्ट जो है हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा है। वो मैं थोड़ा सा उसमें गलत हो गया कि मॉडरेट फॉरेस्ट से भी ज़्यादा हमारे यहाँ पर क्या है? ओपन फॉरेस्ट है, nine point three four percent, ठीक है। उसके बाद आता है हमारे यहाँ पर मध्यम सघन वन और सबसे कम है हमारे यहाँ पर अति सघन वन। तो इन तीनों का अगर आप टोटल करेंगे तो टोटल फॉरेस्ट कवर आपका कितना हो जाता है? इक्कीस पॉइंट इकहत्तर परसेंट। और इसके अंदर अगर आपने वृक्षों को जोड़ लिया तो आपका क्या हो जाता है? चौबीस पॉइंट बासठ परसेंट। वो आपने जो ऊपर डेटा पढ़ा था वो। तो आपको क्लियर होना चाहिए डेटा कि भाई आपसे पूछा क्या है, प्रश्न ध्यान से पढ़िएगा और फिर डेटा को आप बताइएगा। अब देखिए कि जो राज्यवार जो है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट डेटा फिर से आ रहा है इसके अंदर। देखिए इसके अंदर डेटा बहुत ज़्यादा है, तो आप इसमें जो है थोड़ा सा घबराएंगे नहीं और समझे, समझने का प्रयास करेंगे। अच्छा, एक चीज़ और है कि आप किसको फॉरेस्ट कहते हैं, जंगल क्या है? जंगल क्या मेरे घर के अंदर जो खेत है या जो बाड़ा बना हुआ है क्या वो जंगल है क्या? कि मैंने बहुत सारे पेड़ लगा रखे हैं तो क्या जंगल है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। तो आप जो है फॉरेस्ट का क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं, तो रिपोर्ट में कहा गया है कि एक हेक्टेयर की भूमि, एक हेक्टेयर की लैंड होनी चाहिए कम से कम, जहाँ पर के आपका पेड़ों का जो घनत्व है, पेड़ों का जो घनत्व है वो दस परसेंट से अगर ज़्यादा है, दस परसेंट से अगर ज़्यादा है तो उसको आप वन कहेंगे। समझ रहे हैं आप बात को कि अगर जो है एक हेक्टेयर से ज़्यादा की भूमि है और वहाँ पर वनावरण जो है वो दस परसेंट से ज़्यादा का है तो उसको आप क्या कहेंगे, उसको आप क्या कहेंगे, उसको आप कहेंगे कि ये फॉरेस्ट है, वो फॉरेस्ट की कैटेगरी के अंदर आता है। ये इसकी डेफिनेशन है जंगल की। उसके अलावा अगर आपसे पूछ ले कि अच्छा तो ये बताओ कि अति सघन वन और मध्यम सघन वन और खुले वन फॉरेस्ट के अंदर, अब इसमें बताओ क्या अंतर होता है, ये इसमें दे नहीं रखा है तो ये मैं आपको बताती हूँ कि देखिए वेरी डेंस फॉरेस्ट जो होता है इसकी भी डेफिनेशन है। इसकी डेफिनेशन क्या है कि आपका जो है वही एक हेक्टेयर की लैंड होनी चाहिए, लेकिन अगर वहाँ पर सत्तर परसेंट से ज़्यादा अगर वन घनत्व है, पेड़ों का घनत्व है, ठीक है, तो वो आपका हो जाता है अति सघन वन। मॉडरेट डेंस फॉरेस्ट क्या होता है फिर, तो मॉडरेट डेंस फॉरेस्ट होता है कि अगर आपका सत्तर परसेंट से तो कम, लेकिन अगर चालीस परसेंट से ज़्यादा अगर घनत्व है पेड़ों का तो उसको आप कहोगे मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट।
ओपन फॉरेस्ट फिर किसको कहेंगे? तो ओपन फॉरेस्ट वो होंगे जिसका 40 परसेंट से तो कम, लेकिन 10 परसेंट से ज़्यादा अगर आपके पेड़ों का घनत्व है तो उसको आप क्या होगे, क्या उसको आप कहोगे ओपन फॉरेस्ट, ठीक है। और उसके अलावा अगर आपको लास्ट में यहाँ एक कैटेगरी और दिख रही है जिसको हम बोलते हैं झाड़ियाँ, ठीक है। तो झाड़ियाँ हमारे यहाँ सबसे कम है 1.42। इसका भी एक क्लासिफिकेशन है। इसका क्लासिफिकेशन क्या है कि अगर अगर 10 परसेंट से भी कम अगर आपके पास में ट्री कवर है, है ना, वृक्षावरण अगर 10 परसेंट से भी कम है तो उसको हम किस श्रेणी में रखेंगे, स्क्रब की श्रेणी में रखेंगे। तो अब आप समझ गए यहाँ पर अति सघन वन का मतलब है 70 परसेंट से ज़्यादा यहाँ पर क्या है, पेड़ है। मध्यम सघन वन का मतलब है 40 परसेंट से ज़्यादा है। खुले वन का मतलब है 10 परसेंट से ज़्यादा है। और यहाँ पर स्क्रब का मतलब क्या है, 10 परसेंट से कम है। तो ये इसका क्लासिफिकेशन हो गया। तो आप ध्यान रखेंगे इन क्लासिफिकेशंस को, थोड़ा ध्यान से पढ़ लीजिएगा। अब देखिए अगर कुछ और डेटा अगर आपको कंपेयर करवाए यहाँ पर, तो इस बार जो है अति सघन वन जो है आपके उसके अंदर इंक्रीज हुआ है। अति सघन वन जो है 2019 के अंदर 3.02 परसेंट ही थे, अब ये बढ़कर हो गए हैं 3.04 परसेंट, ठीक है, ये ध्यान रखना है, यानी कि अति सघन वन हमारे बड़े हैं। अगर हम बात करें मध्यम सघन वनों की यानी एमडीएफ की, तो एमडीएफ जो है वो कम हुए हैं, ठीक है। पहले एमडीएफ थे three point nine, three point, sorry, nine point three nine percent दो हज़ार उन्नीस में, और इस बार वाली रिपोर्ट के अंदर ये हो गए हैं क्या, nine point three three percent. तो इनके अंदर कमी देखी गई है। आपको प्रतिशत ना याद रहे कोई बात नहीं, लेकिन आप जो है इसका ध्यान रखिएगा कि मध्यम सघन वन जो है इस बार कम हुए हैं, ठीक है। अगर आप बात करें यहाँ पर ओपन फॉरेस्ट की, तो ओपन फॉरेस्ट जो है वो बड़े हैं। पहले ये कितने थे, नाइन पॉइंट छब्बीस परसेंट थे, और अभी हो गए हैं नाइन पॉइंट चौंतीस परसेंट। यहाँ डेटा दिख रहा है आपको। अगर आप बात करेंगे इसमें, ठीक है, इतना ध्यान रखेंगे तो भी काम चल जाएगा आपका। तो ये जो है आपका टोटल कितना होता है, इक्कीस पॉइंट इकहत्तर परसेंट होता है। और पहले ये कितना था, पहले ये था twenty one point six seven percent, यानी कि इस बार जो है इसके अंदर बढ़ोतरी हुई है। Twenty one point seven one है इस बार, पिछली बार कितना था, twenty one point six seven जो है ये था, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट जो है आपके वनों के अंदर जो है वो बढ़ोतरी इसमें देखने को मिली है, ठीक है। अब नेक्स्ट आर्टिकल पे, नेक्स्ट आर्टिकल नहीं, नेक्स्ट बात पे हम चलते हैं कि हमारे जो हैं वनों के अंदर क्या-क्या और क्या-क्या चीज़ें हुई हैं। तो देखिए 2019 के आकलन की तुलना में, देखिए फर्स्ट चीज़ हम क्या पढ़ रहे हैं, total forest and tree cover. ये टोटल वाली बात पढ़ रहे हैं, टी एफ टी पढ़ रहे हैं, total forest and tree cover, ध्यान रखिएगा ये पूरा वनावरण हम पढ़ रहे हैं। तो 2019 के अंदर, 2019 के अंदर जो है हमारे देश के अंदर कुल वन और वृक्षावरण था 2261, ठीक है। इसके अंदर इस बार वृद्धि हुई है 1540 वर्ग किलोमीटर की। कितने वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है, इंपॉर्टेंट डेटा, 1540 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है, ठीक है। और इस बार ये वृद्धि देखी गई है, और अगर परसेंटेज में हम देखेंगे तो ये वृद्धि कितनी हो गई है आपके जो है, यहाँ पर मैंने आपको बताया ही था कि ये वृद्धि जो है आपकी 21.71% हुई है।
अब देखते हैं कौन कौन से राज्यों में वन जो है वो अधिक देखने को मिले हैं। तो वन क्षेत्र में वृद्धि देख दिखाने वाले जो शीर्ष राज्य हैं उनमें आता है नाम आंध्र प्रदेश का, जिसमें छः सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर, उसके बाद तेलंगाना, उसके बाद उड़ीसा। तीनों के नाम आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है, यहाँ क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। अब सर्वाधिक वनावरण वाले राज्य, वनावरण वाले राज्य यानी कि क्षेत्रफल के अनुसार, क्षेत्रफल के अनुसार सबसे ज़्यादा वन कहाँ पर बढ़ा है तो वो मध्य प्रदेश में बढ़ा है। देश का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा वन क्षेत्र जो है वो कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में। उसके बाद में आता है अरुणाचल प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, उड़ीसा और फिर महाराष्ट्र। कुल भौगोलिक क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में वन आवरण के मामले में, अब देखिए मिजोरम जो है राज्य अगर छोटा सा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ पर जो है आप उसकी गणना नहीं करोगे। राज्य के क्षेत्रफल के हिसाब से, मतलब छोटा राज्य है लेकिन फिर भी वहाँ पर वन सबसे अधिक है, तो उस मामले में अगर आप देखेंगे तो मिजोरम सबसे आगे है, अरुणाचल प्रदेश सेकंड पे है, मेघालय थर्ड पे है, मणिपुर फोर्थ पे है और नागालैंड फिफ्थ नंबर पे है। तो ये डेटा थोड़ा सा अगर आपको जो है इसमें ध्यान रखने की यहाँ पर कोशिश करनी पड़ेगी। तो स्टेट वाइज अगर आपसे पूछे तो सबसे पहले आपका कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश है, फिर तेलंगाना है और फिर उड़ीसा है, ठीक है। तो ये हुआ। और उसके अलावा अगर एरिया वाइज पूछे आपसे, क्षेत्रफल के अनुसार पूछे तो फिर आपका मध्य प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है और फिर उड़ीसा है, ठीक है। तो ये आपका पार्ट वन जो है यहाँ पर कवर होता है फॉरेस्ट के बारे में। फिर जो है आपका नेक्स्ट जो पार्ट आता है उसको देखेंगे। नेक्स्ट पार्ट जो है वो है ट्री कवर वाला पार्ट। तैंतीस परसेंट वाला तो मैंने आपको बता ही दिया था। ट्री कवर अगर आप देखेंगे तो हमारे यहाँ पर ट्री कवर इंक्रीज हुआ है। सर्वाधिक वृक्षावरण वाले राज्य जो हैं वो है महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ठीक है। सर्वाधिक जहाँ पर वृक्षावरण जो है वो देखने को मिला है। फिर आप देखिए ट्री आउटसाइड फॉरेस्ट, फॉरेस्ट के आउटसाइड अगर जहाँ पर ट्रीज जो है वो बनाए गए हैं तो उसके अंदर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा विस्तार कहाँ पर है, महाराष्ट्र का है, उसके बाद उड़ीसा का नाम आता है और फिर कर्नाटका का नाम आता है, ठीक है। यानी कि लोग जो है आसपास में ज़्यादा पेड़ लगा रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि भाई फॉरेस्ट का एरिया होना ज़रूरी है। मैंने बताया ना फॉरेस्ट के लिए क्या चाहिए, एक हेक्टेयर तक की भूमि के अंदर अगर आपका दस परसेंट अगर आपके पास में पेड़ लगे हुए हैं तो आप उसको क्या बोलोगे कि भाई वो फॉरेस्ट लैंड है, ठीक है। लेकिन ऐसा यहाँ पर जो है कुछ राज्य ऐसे भी हैं जो कि फॉरेस्ट के अलावा भी जो हैं पेड़ को उगाते हैं, तो वो आपको ध्यान रखना है। तो उसके अंदर आपके जो है महाराष्ट्र, उड़ीसा और ये लोग जो हैं वो स्थान बना पाए हैं। फिर नेक्स्ट जो इसका पार्ट है वो है आपका मैनग्रोव। तो मैनग्रोव आप समझते हैं कि जो ऐसे पेड़ जो कि ज़मीन के अंदर धंसे हुए रहते हैं और उसमें निमेटोफाइट जो जड़ें होती है वो अवेलेबल होती है, तो उनको मैनग्रोव फॉरेस्ट कहते हैं। तो मैनग्रोव भी अपने आप में एक अलग तरह के जंगल हैं जो कि अर्ध जो सेमी एरिड एरियाज़ के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, जैसे बांग्लादेश, बंगाल वाला जो एरिया है वहाँ पर देखने को मिलता है, गुजरात के एरिया में, आंध्र प्रदेश के एरिया में देखने को मिलते हैं। तो आप देखिए देश में कुल मैनग्रोव जो है वो हमारा कितना है, फोर थाउजेंड से ज़्यादा है, ठीक है, लगभग पाँच हज़ार किलोमीटर है, किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है। और 2019 के पिछले आकलन की तुलना में मैनग्रोव क्षेत्र 17 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि जो है यहाँ पर देखने को मिली है। मैनग्रोव क्षेत्र में वृद्धि दिखाने वाले शीर्ष तीन राज्य हैं ओडिशा, उसके बाद महाराष्ट्र और उसके बाद में कर्नाटक। यानी कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो है मैनग्रोव का आवरण जो है वो देखने को मिला है, यानी इंक्रीमेंट जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिला है, ठीक है। फिर उसके अलावा जो है इसके अंदर हम्म तो ये सत्रह वर्ग किलोमीटर की वृद्धि आपने देखी है। अब देखिए अगर आप यहाँ पर देखें तो इस जो मैनग्रोव होते हैं ना उसमें भी अति सघन, मध्यम सघन और खुले मैनग्रोव की श्रेणियाँ होती है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो टेबल के अंदर आपको पश्चिम बंगाल दिख रहा है, इसके अंदर सबसे ज़्यादा आपको मैनग्रोव देखने को मिल रहा है टू डबल वन फोर, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वृद्धि वाले राज्यों में इसका नाम सम्मिलित है। वृद्धि वाले राज्यों में तो वही है ऊपर जो हमने पढ़ा था, उड़ीसा, महाराष्ट्र और कर्नाटक। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा अगर आपको देखेंगे तो सबसे ज़्यादा मैनग्रोव जो है आपको पश्चिम बंगाल में देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद में अगर आप देखेंगे तो गुजरात के अंदर सबसे ज़्यादा मैनग्रोव आपको मिलेगा, ठीक है। और फिर जो है थर्ड नंबर पे आपका आता है क्या, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, जहाँ पर छः सौ छः छः सौ सोलह किलोमीटर वर्ग किलोमीटर स्क्वायर के हिसाब से जो है वो मैनग्रोव देखने को मिलेगा। तो ये इसके बारे में था। और ये थोड़ा इंटरनेशनल बताया कि भाई जो कुल मैनग्रोव है पूरे विश्व के अंदर जो मैनग्रोव फॉरेस्ट है उसका चालीस परसेंट तो सिर्फ चार देशों में ही है, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, नाइजीरिया और मैक्सिको, ठीक है। अब बांस के बारे में पढ़ते हैं। बांस भी एक संसाधन है जिसको आप बैम्बू बोलते हैं। तो राष्ट्रीय स्तर पर बांस डंठल की संख्या जो है वो तिरपन हज़ार तीन सौ छत्तीस मिलियन आंकी गई है, जिसमें से ग्रीन साउंड, ड्राई साउंड और डिकेड क्रमशः इतने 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 हैं। परसेंटेज आपको याद नहीं रखना है, टाइप्स है कि भाई जो ग्रीन जो उगा हुआ बांस होता है उसके बाद में जो उसको सुखाया जाता है, ड्राई किया जाता है और फिर जो जिसका डिके हो जाता है उन बांसों की संख्या कितनी है। जो ये देखिए बांस कलम का हरित भार जो होता है वो 402 मिलियन टन है। भारत के संदर्भ सॉरी भारत के संदर्भ में देश में ग्रीन साउंड बैम्बू की हिस्सेदारी 66 परसेंट है और शुष्क वाले की 34 परसेंट है। ये भी आंकड़े कोई इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो बांस है, सर्वाधिक बांस धारण करने वाले राज्य कौन कौन से हैं वो हम देख लेते हैं। तो देखिए सबसे ज़्यादा बांस आपको वही सेम मध्य प्रदेश में, फिर अरुणाचल में और उसके अलावा फिर महाराष्ट्र और फिर उड़ीसा में, ठीक है। इतना ध्यान रख लीजिए, बाकी ये जो प्योर बैम्बू और ये सब ये याद रखने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अब देखिए जो है आपका बाघ रिजर्व और शेर संरक्षित क्षेत्र। अब मैंने आपको बताया था कि जो टाइगर रिजर्व और हमारे जो लॉयन प्रोटेक्शन एरियाज़ है वहाँ का इस बार जो है एडिशन किया गया कि भाई वहाँ पर भी जो है टाइगर कॉरिडोर और इन एरियाज़ के अंदर भी जो है आपका जो फॉरेस्ट होता है उसको भी काउंट किया जाना चाहिए। तो देखिए हमारे यहाँ पर बाघों की संख्या तो बढ़ी है, ठीक है, अगर आपको पता हो तो बाघों की जो टाइगर सेंसस अगर आपने पढ़ी हो तो बाघों की संख्या तो बढ़ी है, लेकिन जो टाइगर कॉरिडोर्स है ना उसकी संख्या जो है वो काफ़ी कम हुई है। कॉरिडोर का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ राजस्थान के अंदर रणथंभौर टाइगर रिजर्व है, उसके अलावा अगर आप जाएंगे तो आपका जो शिवपुरी के अंदर मध्य प्रदेश के अंदर मान लीजिए एक टाइगर टाइगर का कॉरिडोर बना हुआ है, यानी कि यहाँ के टाइगर जो है यहाँ तक विचरण करते हैं, लेकिन इन टाइगर्स के लिए जो वृक्ष आवरण है, जो वन होने चाहिए, जो इनका इकोसिस्टम होना चाहिए, वो कम है। जैसे कि अगर आप देखिए कि टाइगर्स की संख्या बढ़ी है, अब मैं कह दूँ कैप्टिव ब्रीडिंग के द्वारा हमने टाइगर्स बढ़ा दिए हैं, बढ़ा दिए हैं, बढ़ा दिए हैं, तो कहाँ बढ़ा दिए? ज़ू के अंदर रख रखे हैं वो तो आपने आपने इकोसिस्टम में कहाँ रख रखा है उनको, ठीक है? आपने फूड वेब कहाँ वो बना रहे हैं, वो तो आपने जंगल के जंगल से उठा करके उसको आपने कहाँ रख रखा है, ज़ू के अंदर रख रखा है, तो वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इकोसिस्टम होता है ना, इकोसिस्टम को क्या कहते हैं, ये मुझे नहीं ध्यान में आ रहा है, पारिस्थितिकी तंत्र। अगर पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर जो है उस टाइगर की भूमिका अगर आपने उसको पारिस्थितिकी तंत्र में नहीं रख रखा है तो वो इतना यूज़फुल नहीं है, ठीक है। ऐसे आप भले ही संख्या बढ़ाते जाइए, क्यों? क्योंकि जो टाइगर है उसको बढ़ाने की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि वो पारिस्थितिकी तंत्र के लिए बहुत अति आवश्यक है, ठीक है। तो यहाँ आपको ये मेरी बात समझ में आ रही होगी कि हमारे देश के अंदर देखिए बावन टाइगर रिजर्व हैं, कितने हैं? बावन टाइगर रिजर्व हैं, और उसके अंदर जो है जो कमी है वो देखिए देखने में आई है। तो वनावरण की जो कमी है वो टाइगर रिजर्व्स में भी देखने को आई है। तो जो बावन टाइगर रिजर्व्स है वो हमारे कुल भौगोलिक क्षेत्र का दो पॉइंट सत्ताईस परसेंट है, और इसके अंदर जो है आपको जो है बाघ क्षेत्र वनावरण के अंदर जो है twenty two point six two वर्ग किलोमीटर की जो कमी है वो देखने में आई है। तो ये इंपॉर्टेंट आंकड़ा है, इसको याद रख लीजिएगा। उसके अलावा जो है आपका ये कुछ जो है इसके अंदर जो है दे रखे हैं कि सबसे ज़्यादा वनावरण जो है वो बक्सा टाइगर रिजर्व के अंदर हुई है, जो कि पश्चिम बंगाल में है। उसके बाद जो वन वनावरण है वो अन्नामलाई टाइगर रिजर्व के अंदर बढ़ा है, और इंद्रावती टाइगर रिजर्व जो है यहाँ पर जो है आपके वनावरण को वृद्धि मिली है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा कमी आई है वो कंवल टाइगर रिजर्व में है। कंवल टाइगर रिजर्व कहाँ पर है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मेरे हिसाब से आप नहीं बता पाएंगे तो मैं बता देती हूँ, तेलंगाना के अंदर है कंवल टाइगर रिजर्व। तो कंवल टाइगर रिजर्व के अंदर सबसे ज़्यादा जो है वनावरण में कमी देखी गई है। उसके अलावा भाद्रा और फिर सुंदरबन के अंदर कमी देखने में आई है, ठीक है। हम्म, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा भी है कि जो अगर टाइगर सेंसस 2018 को देखें, देश के टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या कितनी है अभी? 1923 बाघ हैं, जो कि देश की कुल संख्या का कितना है, पैंसठ परसेंट है, ठीक है। अब देखिए जो लेटेस्ट आपका जो टाइगर रिजर्व बना है वो बूंदी के अंदर रामगढ़ विषधारी जो है इसको जो है बावनवा टाइगर रिजर्व जो है वो घोषित किया गया था अभी। आ, तो देखिए टाइगर रिजर्व में यही इंपॉर्टेंट बातें थी जो मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। फिर हम देखते हैं टोटल कार्बन स्टॉक। तो यहाँ पर देखिए कि हमारे यहाँ पर जो है जो एफ एस I है यानी कि फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, उसने बिरला जो बिट्स इंस्टीट्यूट है, बिट्स पिलानी का नाम सुना होगा आपने, बिट्स पिलानी का जो गोवा नामक गोवा पे जो संस्थान है, गोवा कैंपस जो है, उसके साथ में मिलकर के इन्होंने जो है क्लाइमेट की हॉट स्पॉटिंग की है, ठीक है। क्लाइमेट हॉट स्पॉट जो है उनकी मैपिंग की है, क्लाइमेट हॉट स्पॉट जो होते हैं उनकी मैपिंग की है, और उसके द्वारा इन्होंने पता किया है कि भाई फॉरेस्ट के अंदर जो आप देखते हैं ना कि भाई जंगल में आग लग गई है या जंगल के अंदर और भी ज़्यादा जो है फॉरेस्ट डीके किस हिसाब से हो रहा है, तो उन सब की मैपिंग भी जो है इनके द्वारा की गई है। उसके अलावा देखिए और फॉरेस्ट रिपोर्ट में क्या क्या है, तो कार्बन स्टॉक के बारे में बताया गया है कि भाई टोटल कार्बन को अवशोषित करने वाला जो हमारे पास स्टॉक है वो कितना है, तो सात हज़ार दो सौ चार मिलियन टन का जो है हमारे यहाँ पर टोटल कार्बन स्टॉक है, ठीक है। उसके अलावा कार्बन स्टॉक के अंदर वार्षिक वृद्धि थर्टी नाइन परसेंट की हुई है।
देश में सबसे ज़्यादा कार्बन स्टॉक अरुणाचल प्रदेश में है, उसके बाद मध्य प्रदेश में है और उसके बाद छत्तीसगढ़ और फिर महाराष्ट्र में। अगर आपको दो भी नाम याद रह जाते हैं तो काफ़ी ठीक बात रहेगी आपके लिए। आ, उसके अलावा इसके अंदर हाँ तो देखिए इसमें है अबव ग्राउंड बायो बायोमास। ये क्या होता है? तो देखिए बायोमास का मतलब जो होता है वो आपका जो है ज़मीन के ऊपर जो आपकी जो फर्टिलिटी होती है वो कितनी है, तो वो भी इस बार इसके अंदर नया जोड़ा गया है। मैंने आपको बताया था कि एफएसआई की रिपोर्ट के अंदर एक तो टाइगर कॉरिडोर, एक लॉयन कॉरिडोर, ठीक है, इनके वनावरण को जोड़ा गया है। उसके अलावा जो आपको बायोमास है, अबव द ग्राउंड बायोमास, उसको भी इस बार नए रूप से जोड़ा गया है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि आपको जो है यहाँ देखिए आप टेबल के अंदर कि ग्राउंड ग्राउंड बायोमास के ऊपर और ग्राउंड बायोमास के नीचे, तो इसके अंदर 31.7 परसेंट का बदलाव है और इस बार जो है 9.1 परसेंट जो है ग्राउंड बायोमास जो है वो देखा गया है। मृत काष्ठ का मतलब होता है जो सूखी लकड़ियाँ होती है वो कितना है हमारे यहाँ पर 6 परसेंट जो है वो देखा गया है। उसके अलावा लिटर, मृदा और कुल जो है वो 39 परसेंट का बायोमास जो है हमारे ऊपर है। तो बायोमास का मतलब यही होता है कि जो हमारे सॉइल की फर्टिलिटी होती है, जिसके अंदर की पत्तियाँ होती है, सूखी पत्तियाँ होती है, लकड़ियाँ होती है, क्योंकि ये भी ज़मीन को उर्वरक बनाता है और फॉरेस्ट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए इनको भी इस बार जो है वो इसके अंदर जोड़ा गया है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी इंडिया की फॉरेस्ट रिपोर्ट जो हमने यहाँ पर पढ़ी है। आपको इसमें अगर कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछेंगे। और ये जो आंकड़े मैंने आपको बताए हैं आप उन्हीं आंकड़ों को पढ़िएगा, ज़्यादा आंकड़ों के जाल में आपको फंसने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो गया है, नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम चलेंगे तो हमको पढ़ना है अब अंतरिक्ष और रक्षा प्रौद्योगिकी और आपका इकोनॉमिक सर्वे वाला पोर्शन जो है वो अभी बाकी रह रहा है, तो उसको भी हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। So thank you very much.